परिचय। रोहन शॉपिंग मॉल घूमने आया है। स्कूल में आज उसे विभिन्न आकृतियों के विषय में बताया गया। वो इधर-उधर देखता है और अपने आसपास विभिन्न आकृतियों की अनेक वस्तुओं को देखता है। आओ देखते हैं कि उसने क्या देखा। उसने एक आयताकार बिलबोर्ड, एक गोल लोगो और एक आयताकार खिड़की देखी। आओ अब आकारों के बारे में और अधिक जानते हैं। आओ सीखें। ज्यामिति की आकृतियों को पहचानना। कागज को मोड़कर और कागज को काटकर आकृतियां बनाना। टेनग्राम की पहेली को हल करना। चौपड़ के पैटर्न को बनाना। ज्यामिति आकृतियां। हेलो दोस्तों, ज्यामिति रेखाओं, वक्रों और आकृतियों का अध्ययन है। इसके अंतर्गत अनेक विभिन्न प्रकार की आकृतियां जैसे वृत्त, त्रिभुज, वर्ग, आयत, गोला और घन आदि आते हैं। यदि आप गौर से देखते हैं तो अपने आसपास अनेक प्रकार की ज्यामिति आकृतियों को देखेंगे। अपने कमरे की खिड़की को देखें, वो आयताकार होती है। टाइल्स पर बनी हुई डिजाइन त्रिभुजाकार है। कमरे में रखी गेंद को देखें, इसकी आकृति गोलाकार होती है। दीवार पर लटकी हुई पेंटिंग के फ्रेम को देखें, ये वर्गाकार है। आपने विभिन्न आकृतियों वाली विभिन्न वस्तुओं को देखा और उनकी आकृतियों के बारे में सीखा। कागज को मोड़कर और कागज को काटकर आकृतियां बनाना। अनु कागज को काटने में व्यस्त है। उसने कागज को भिन्न आकृतियों में काटा है। चलो अब उन्हें जरा नजदीक से देखते हैं। अनु कागज का एक टुकड़ा लेती है। क्या आप बता सकते हैं कि कागज के इस टुकड़े की आकृति क्या है? जी हां, ये आयताकार है। अनु इससे त्रिभुज यानी त्रिकोण बनाना चाहती है। कागज के इस टुकड़े पर इस प्रकार से एक बिंदुदार रेखा खींचें। कागज को बिंदुदार रेखा से काटें। अब आप देखते हैं कि त्रिभुज बन गया है। दोस्तों, आओ अब एक प्लेन वर्ग टुकड़े द्वारा एक वृत्त बनाते हैं। इस वर्ग पर इस प्रकार से एक रेखा खींचते हैं।
इसे रेखा पर से इस प्रकार से मोड़ते हैं कि ऊपर वाला त्रिभुज नीचे वाले त्रिभुज के ऊपर हो। मोड़ने के बाद हमें कुछ इस तरह की आकृति मिलती है। पुनः इस प्रकार से एक रेखा खींचते हैं। इसे रेखा पर से पुनः मोड़ते हैं। अब आपको पहले की भांति ही एक छोटा त्रिभुज मिलेगा। इस पर एक वक्र रेखा खींचते हैं और इसे उस वक्र रेखा से काटते हैं। ये दो भागों में विभक्त हो जाता है। अंत में दोनों मुड़े हुए भागों को खोलते हैं। अब इसे देखते हैं। ये दोनों चित्र देखने में अच्छे लगते हैं। इनमें से एक गोल है। क्रियाकलाप। अनु को एक कार्य दिया गया है, जिसमें उसे कागज़ से टोपी बनानी है। आओ उसके साथ हम टोपी बनाना सीखते हैं। इसके लिए हम एक कागज़ का प्लेन टुकड़ा लेते हैं। सबसे पहले लाल रंग की रेखा से इस टुकड़े के आधे ऊपरी भाग को मोड़ते हैं। उसके बाद इसे सीधा कर देते हैं। अब आप कागज़ के मध्य में एक रेखा को देखते हैं। सही है। इसके बाद जैसे कि दिखाया गया था, वैसे ही हम लाल रंग की रेखा से ऊपरी दोनों तिकोनों को मोड़ते हैं। ये जांचिए कि जैसा आपको दिखाया गया है, आपने वैसा ही किया है। अब नीचे की तरफ़ लाल रंग की रेखा से ऊपरी हिस्से को ऊपर की तरफ़ मोड़ते हैं। इसके बाद दोनों त्रिभुजों को बाईं तरफ़ मोड़ते हैं और दाईं तरफ़ वालों को छिपाने के लिए उन्हें पीछे की तरफ़ मोड़ देते हैं। ये इस प्रकार से दिखाई देना चाहिए। अंत में कागज़ को पलटते हैं और दूसरी नीचे की पट्टी को ऊपर की तरफ़ मोड़ देते हैं। अब आप देखते हैं कि टोपी तैयार हो गई है। ज्यामिति के तथ्य। ज्यामिति के तथ्यों को तीन भागों में बांटा गया है। ये भाग हैं एक विमीय, दो विमीय, तीन विमीय या त्रिविमीय। एक विमीय ज्यामिति के तथ्य रेखा कहलाते हैं। रेखाओं की केवल लंबाई होती है। दो विमीय ज्यामिति के तथ्य लंबाई और चौड़ाई के बारे में होते हैं। तीन विमीय ज्यामिति के तथ्य लंबाई, चौड़ाई और ऊंचाई के बारे में होते हैं। ज्यामिति शब्दावली।
आओ अब ज्यामिति में प्रयोग होने वाले कुछ आधारीय नामों को जानते हैं। बिंदु, ये एक काल्पनिक चिन्ह है। रेखाएं, ये सभी सीधी दिशाओं में होती हैं। रेखाखंड, रेखा के भाग को रेखाखंड कहते हैं। यहां पर ए बी एक रेखाखंड है। ये वक्र रेखाएं हैं। रेखाखंडों को नापना। चलो अब जानते हैं कि रेखाखंड को कैसे नापते हैं। रेखाखंड ए बी को नापने के लिए हम सेंटीमीटर स्केल का उपयोग करते हैं। पहला चरण, स्केल के एक सिरे को, जो कि शून्य से शुरू होता है, उसे ए बिंदु के ठीक नीचे रखें। दूसरा चरण, अब देखें कि स्केल पर बिंदु बी कहां स्थित है। तीसरा चरण, बिंदु ए से बिंदु बी की तरफ जाने पर संख्याएं शून्य, एक, दो, तीन, चार और पांच होती हैं। इस प्रकार रेखाखंड की लंबाई पांच सेंटीमीटर है। 2D यानी द्विविमीय और 3D यानी त्रिविमीय आकृतियां। चलो अब दो विमीय या 2D आकारों के विषय में चर्चा करते हैं। कुछ 2D आकृतियां निम्न हैं। वृत्त, त्रिभुज, वर्ग तथा आयत। कुछ तीन विमीय या 3D आकृतियां निम्न हैं। घन, शंकु, बेलन तथा गोला। समतल और वक्रीय सतह। इन दो वस्तुओं ब्लैक बोर्ड और सेब को देखो। ब्लैक बोर्ड की सतह समतल है और इस सतह की लंबाई और चौड़ाई होती है। जब आप सेब की सतह को छूते हैं तो आप देखते हैं कि इसकी सतह समतल न होकर वक्रीय है। एक बहुभुज एक समतल आकृति है जो कि तीन और तीन से अधिक भुजाओं से बनी होती है। बहुभुज के विभिन्न प्रकार हैं। त्रिभुज, वर्ग, आयत, पंचभुज यानी पंचकोण। अब हम समतल आकृति की भुजाओं और कोणों के विषय में पढ़ेंगे।
इस वर्ग को देखिए। तीर एक, दो, तीन, चार वर्ग की भुजाओं को प्रदर्शित करते हैं। एक वर्ग की चार भुजाएँ होती हैं। एक बिंदु जहाँ पर दो भुजाएँ मिलती हैं, उसे कोना कहते हैं। तीर छह, सात, आठ, नौ वर्ग के कोनों को प्रदर्शित करते हैं। इसलिए यहाँ हम वर्ग के चार कोनों को देखते हैं। इसी प्रकार त्रिभुज की तीन भुजाएँ और तीन कोने होते हैं। आयत की चार भुजाएँ और चार कोने होते हैं। टेनग्राम। टेनग्राम चीन की एक पुरानी पहेली है। टेनग्राम के अलग-अलग टुकड़ों से हम कई जानवरों, इंसानों और चीजों की आकृतियाँ बना सकते हैं। यह पाँच टुकड़ों वाला टेनग्राम है। आओ खेलें। टेनग्राम के टुकड़ों का उपयोग करके नीचे दिए गए चित्रों को बनाने की कोशिश करें। चौपड़ यानी चौखाने। चौपड़ आकृतियों का एक ऐसा संग्रह होता है जो कि किसी समतल की सतह को ढकता है तथा कोई भी खाली जगह नहीं छोड़ता या आच्छादन यानी ओवरलैप नहीं करता है। इसे टाइलिंग भी कहा जा सकता है। आओ खेलें। सही विकल्प को उठाकर उसके संगत स्थान पर रखें। हमने क्या चर्चा की? ज्यामिति रेखाओं, वक्रों और आकृतियों का अध्ययन है। वृत्त, त्रिभुज, त्रिकोण, वर्ग, आयत, गोला और घन आदि विभिन्न आकृतियाँ हैं। एक बहुभुज एक समतल आकृति है जो कि तीन और तीन से अधिक भुजाओं से बनी होती है। त्रिभुज की तीन भुजाएँ और तीन कोने होते हैं। वर्ग और आयत की चार भुजाएँ और चार कोने होते हैं। टेनग्राम चीन की एक पुरानी पहेली है। चौपड़ आकृतियों का एक ऐसा संग्रह है जो कि किसी समतल की सतह को ढकता है तथा कोई भी खाली जगह नहीं छोड़ता या आच्छादन नहीं करता है।